तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ silver arowana fish के टैंक मेट्स के ऊपर। दोस्तों ऐसे कुछ मैं 10 टैंक मेट्स आपको बताने वाला हूँ जो कि आप silver arowana fish के साथ आराम से रख सकते हो किसी भी दिक्कत के बिना। पर दोस्तों यहाँ पे वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन रहता है उसको आप ऑन करो, क्योंकि ऐसे में नए नए वीडियोस लाते रहता हूँ वो भी हिंदी में। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों पहला जो टैंक मेट्स है वो है blood red parrot fish. Blood red parrot fish एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है सिकलेट फैमिली में। ब्लड रेड पैरोट फिश उसको शॉर्ट में पैरोट फिश भी बोला जाता है, जो खुद की एक ओरिजिन नहीं है, तो एक हाइब्रिड किया हुआ फिश है। दोनों फिश की मिक्स ब्रीड करके इसको बनाया गया है। और ब्लड रेड पैरोट फिश एक एक्चुअली एग्रेसिव फिश है और आप सबको पता है, अगर आपके पास पैरोट फिश रहेगा तो आपको पता रहेगा कि उसका एग्रेशन क्या है। पैरोट फिश एक ऐसी फिश है जो टैंक में मिड में स्विम होती है और मिडल में स्विम करती है। हमारे लिए एक अच्छी चीज़ है कि हम लोग arowana के साथ इसको रख सकते हैं। arowana एक जायंट साइज़ में ग्रो होने वाली फ़िश है और पैरोट फिश पे एक जायंट साइज़ में होने वाली फ़िश है। वो पैरोट फिश एक ट्वेल्व इंचेस तक ग्रो होती है, arowana fish ये तीन फुट तक ग्रो होती है। बट दोनों फिश अगर आप एक साथ रखते हो तो कोई भी आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। दोनों भी जो टैंक वो अच्छे से शेयर करेगी। आप एक ध्यान में रखना कि पैरोट फिश आप रख रहे हो तो उसको आप हाइडिंग स्पॉट दे दो जितना हो सके उतना, मतलब अगर उसको arowana fish से अगर कुछ उसको डर लगा तो खुद को सेव कर सकते हो, उसको हाइड कर सकते हैं। क्योंकि पैरोट फिश है ना थोड़ा स्ट्रेस में जब भी आती है तो, तो अननेसेसरी एग्रेशन है दूसरे फिश को वो दिखाती है, तो इससे कैसे जो फाइट रहते होने के चांसेस बढ़ जाते हैं आपके टैंक में। बट arowana के केस में ऐसा नहीं होगा, जैसे कि उसकी पर्सनैलिटी अलग है, उसका स्विमिंग करने का जो तरीका है वो भी बहुत ही अलग है और एक लार्ज साइज़ में ग्रो होने वाली रहते तो जो स्मॉलर साइज़ वाले फिश जो रहते वो लार्ज साइज़ में जितनी भी सारी जो फिश रहती है तो उनके साथ लड़ाई करने के लिए वो दो बार सोचते हैं। तो पैरोट फिश आप रख सकते हो arowana fish के साथ किसी भी दिक्कत के बिना। तो अगला जो टैंक मेट्स है वो है pacu fish. दोस्तों pacu fish एक थोड़ी इंटरेस्टिंग फिश है और इंडिया में तो बहुत ही कम पाली जाती है एक्वेरियम में। बट अगर एक सर्वे हुआ था उसमें आप देखोगे तो वर्ल्ड की फोर्थ लार्जेस्ट पेट है अमेरिका का। तो pacu fish एक बेस्ट टैंक मेट्स है आपके silver arowana के लिए। अगर किसी के पास रहेगा pacu fish तो आप सिल्वर arowana ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास silver arowana fish रहेगा तो आप pacu fish को उस टैंक में ऐड कर सकते हो। एक्चुअली pacu fish जो है ना वो जब भी स्मॉलर साइज़ में रहता है, एक जुवेनाइल स्टेट में रहता है, तो उसका एग्रेशन बहुत ही ज़्यादा रहता है। पर जैसे जैसे वो बड़ा होते जाता है तो बहुत ही ज़्यादा मैच्योर होते जाता है, तो उसका एग्रेशन भी बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। पाकू जो फिश है ना, वो ज़्यादा ज़्यादा दो फीट तक उसकी जो साइज़ है वो पूरी तरह से ग्रो होती है। टैंक साइज़ इन दोनों को प्रॉपर दे दो, क्योंकि बड़ा टैंक साइज़ रहेगा तो pacu fish भी अच्छे से रहेगी आपके टैंक में और silver arowana भी अच्छे से रहेगी आपके टैंक में। तो pacu fish तो आप रख सकते हैं silver arowana fish के साथ किसी भी दिक्कत के बिना। और pacu fish एक लार्ज साइज़ में ग्रो के भी एक लेस एग्रेसिव फिश रहती है, तो आपके silver arowana को कुछ भी किसी भी प्रकार का इशू नहीं क्रिएट करेगी। दोस्तों तीसरी जो टैंक मेट्स है वो है silver dollar fish. एक अगर आप स्कूलिंग फिश सोच रहे हो ना कि मुझे एक arowana के साथ एक पाँच छः मछलियाँ है वो ऐड करने की है, तो आप बेशक जाओ silver dollar fish के साथ। silver dollar fish एक स्कूलिंग फिश है, इनको ग्रुप में रहना अच्छा लगता है। अगर है ना आप उसको एक पेयर में ऐसे ऐड करोगे तो है ना वो खुद एक अलोन स्टेट में आ जाती है और उसके मरने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो स्कूलिंग फिश है, इनको ग्रुप में ऐड करो, सात आठ पीस है उसके आप silver arowana fish के साथ आप छोड़ सकते हो, कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। एक फास्ट स्विमर फिश है और अच्छे से आपके टैंक में रहेगी, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। silver dollar fish को अगर आप अच्छे से केयर करोगे तो वो आपके टैंक में नौ से दस साल आराम से जी सकते हैं किसी भी दिक्कत के बिना। पर ध्यान में रखो, आपको जब भी ऐड करने का है silver arowana fish के साथ सिल्वर डॉलर फिश को, तो ग्रुप में ऐड करो, आप एक या दो पीस में मत ऐड करो। अननेसेसरी वो अलोन फील करेगी और उसके डिजीज या फिर मरने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये प्लीज़ चीज़ है आप ध्यान में रखना। फोर टैंक मेट्स है Common pleco. हालांकि इंडिया में धीरे धीरे बैन हो रहा है Common pleco, बट अभी भी बहुत सारे सिटीज़ है उनमें सेल हो रहा है Common pleco. Common pleco एक बहुत ही अच्छा फिश है, एक एलिगेटर फिश है। बस इसका एक ही प्रॉब्लम रहता है, इसके साइज़ को लेकर प्रॉब्लम रहता है। पर अगर आप प्रीफर करते हो बड़ा टैंक तो Common pleco जैसा एक एलिगेटर ग्लास को क्लीन करने वाला फिश आपको कहाँ पे दिखेगा नहीं है। अगर आपके पास एक बड़ा टैंक है और आपको मेंटेनेंस करने के लिए एक एक्वेरियम फिश है तो Common pleco आप आराम से ऐड कर सकते हो। जितनी भी सारी जो एल्गी रहेगी उसको खाएगा, जितना भी सारा जो एक्सेस फूड रहेगा बॉटम में उसको भी वो खाएगा आराम से, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं देगा। अगर आपको एक अच्छा बॉटम फीडर फिश ऐड करने का है तो आप प्लेको फिश के साथ जाओ, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। प्लेको फिश भी एक दो फीट तक साइज में ग्रो होता है, तो पहले से आप ध्यान में रखो जितने भी सारे जो फिश मैंने आपको बताए इसके पहले वो थोड़े लार्ज साइज में ग्रो होते हैं। मैं आपको कोई भी एक्वेरियम फिश है स्मॉल साइज मैंने बता रहा हूँ क्योंकि मुझे भी पता है और आपको भी पता है कि silver arowana fish ये कितने बड़े साइज़ में ग्रो होती है। तो बड़ा साइज़ arowana के लिए भी दे दो, उसके साथ जो भी ऐड कर रहे हो फिश उसके लिए भी दे दो तो अच्छा रहेगा। तो common pleco फिश आप silver arowana fish के साथ आप ऐड कर सकते हो, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। दोनों भी फिश अच्छे से टैंक वो शेयर करेगी। फिफ्थ जो टैंक मातेस है वो है siamese tiger fish, जिसे हम लोग डेटनॉइड भी बोलते हैं। इनमें बहुत सारी वेराइटीज़ आती है, इसमें बहुत ज़्यादा पॉपुलर है सियामीज़ है, बाद में इंडोनेशियन है, तो ऐसे बहुत सारे जो डेटनॉइड्स है आपको देखने को मिलेंगे इंडिया में। और ये बहुत ही एक अच्छी फ़िश है और बड़े साइज़ में ग्रो होती है, तकरीबन 18 इंचेस साइज़ तक ग्रो होती है। और इतने बड़े साइज़ में ग्रो होके भी इसका जो टेम्परामेंट है वो बहुत ही ज़्यादा कूल रहता है। मतलब अननेसेसरी किसी भी फिश को बॉदर नहीं करती है, अच्छे से अपना जो टैंक है उसमें अच्छे से मस्त मज़े से रहती है। silver arowana fish है, अगर उसको सामने से कोई फ़िश एग्रेशन दिखाता है तो जाके वो दूसरे फिश के ऊपर अटैक करने के उसके चांसेस ज़्यादा ही बढ़ जाते हैं। siamese tiger fish है वो अच्छे से रहेगी आपके टैंक में, और एक टैंक है दोनों अच्छे से शेयर करेगी, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं क्रिएट करेंगे। छठवां टैंक मेट्स है वो है bichir fish. Bichir fish एक बॉटम फीडर फिश है, एक यूनिक लुक है उसका, मैं पूरा अगर पूरा लुक देखो तो एक यूनिक लुक है। एक ये जो एक्वेरियम फिश है ना, ये बहुत ही पुराना फिश है। जितने भी सारे जो एक्वेरियम फिश है ना उनमें से बहुत ही ज़्यादा पुराना फिश है और एक अलग तरीके से दिखता है। बॉटम फीडर फिश है, बहुत लोग प्रीफर करते हैं bichir fish को रखने के लिए। और silver arowana fish के साथ आप आराम से रख सकते हो किसी भी दिक्कत के बिना। टैंक जो शेयर करेंगे दोनों भी अच्छे शेयर करेंगे क्योंकि ये बॉटम में ही रहती है। इसका जो रीजन है वो नीचे का ही रीजन है, बॉटम फीडर फिश है तो फूड वेस्ट नहीं करने को देगी, तो ये भी एक अच्छी बात है। तो आप bichir fish को रख सकते हो silver arowana fish के साथ किसी भी दिक्कत के बिना। सातवां जो टैंक मेट्स है वो है freshwater stingray. ये कुछ अलग फिश आप सोच रहे हो ना कि बॉटम में रहे कुछ अलग, तो आप है ना freshwater stingray को आप ऐड कर सकते हो। एक्चुअली एक यूनिक अपीयरेंस है पूरी तरह से क्रिएट करता है। freshwater stingray का एक प्रॉब्लम ऐसा है कि जो टैंक है वो उसको वाइड में ज़्यादा देना पड़ता है, क्योंकि हमारे जो टैंक्स रहते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा दो फीट उसकी वीथ रहती है, पर इनको कैसे वाइड में ज़्यादा रखे जो टैंक है वो देना पड़ता है। बस एक ही इनका प्रॉब्लम है। बाकी का आप silver arowana fish के साथ आराम से रख सकते हो किसी भी दिक्कत के बिना। और ऐसा बोला जाता है कि freshwater stingray रहते हैं वो थोड़ा ह्यूमन से इंटरेक्ट भी अच्छे से करते हैं। जैसे फ्लोरन है वो कैसे इंटरेक्ट करती है ह्यूमन से, तो वैसे freshwater stingray थोड़े इंटेलिजेंट रहते हैं compare to salt water stingray fish. तो आप freshwater stingray fish को आप silver arowana fish के साथ आप आराम से रख सकते हो, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। आठवां टैंक मेट्स है वो है iridescent shark. Iridescent shark एक बहुत ही ज़्यादा हार्डी फिश है और चार फीट तक ग्रो होने वाली फ़िश है। एक्वेरियम शॉप से जब भी खरीदे तभी एक से दो इंचेस के रहती है, बट वो एक्चुअल में फोर फीट तक ग्रो हो सकती है। एक हार्डी फ़िश है और arowana के साथ अच्छे से टैंक शेयर करेगी, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं देगी। इतने हार्डी फ़िश होने के बाद उसकी जो एग्रेशन लेवल रहता है वो बहुत ही कम है। और दिक्कत यहाँ पे आती है कि iridescent shark भी एक चार फीट में ग्रो होने वाली फ़िश है, arowana fish भी एक थ्री फीट में ग्रो होने वाली फ़िश है। दिक्कत आपको यही है कि टैंक साइज़, तो टैंक साइज़ इसको कितना देता हूँ वो एक मैटर रहेगा इनके लिए। बट आप दोनों भी फ़िश को आप एक साथ आराम से रख सकते हो, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। नौवा जो फिश है वो है black ghost knife fish. एक नॉक्टर्नल फिश है। इसको, इसकी जो एक्टिविटी रहती है वो रात में ज़्यादा बढ़ जाती है, तो आप ड्यूरिंग नाइट आप थोड़ा फीडिंग है वो ज़्यादा करके रखो, एक्सेस फूड डाल के रखो, जो कि इसकी जब भी एक्टिविटी बढ़ेगी तब भी वो फूड है वो खा सकता है। किसी दूसरे फिश को दिक्कत नहीं दे सकता, ऐसा तो नहीं करेगा, क्योंकि ज़्यादा करके black ghost knife fish है स्विम करती है, बॉटम में स्विम करती है, निचले लेवल पे स्विम करती है, तो ज़्यादा की इशू तो क्रिएट नहीं करेगी। Black ghost knife fish अगर आप रख रहे हो तो इनको आप थोड़ा एक पाइप का सेटअप रहता है, मतलब खाली पाइप भी आप रखोगे तो भी अच्छा रहेगा, तो उसमें वो रह सकती है, स्टे कर सकती है, रेस्ट कर सकती है। तो ऐसा कुछ आप सेटअप इंटरेस्टिंग बनाओगे तो black ghost knife fish आराम से रह सकती है, सारा जो सेटअप रहेगा पाइप का उसमें। बट silver arowana की बात करूँगा और black ghost knife fish की बात करूँ तो दोनों फिश आप एक साथ रख सकते हो, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों बाद में जो लास्ट और टेन टैंकमेट्स है इस वीडियो का silver arowana fish के लिए, वो है Green terror. एक सिकलेट फैमिली का फिश है, थोड़ा एग्रेसिव नेचर का फिश है, शांत करने के लिए कुछ अलग से सेटअप क्रिएट करना पड़ता है। अगर आप Green terror रखने की सोच रहे हो silver arowana fish के साथ तो एक हाइडिंग स्पॉट इसको दे दो, तो एक इसका जो एग्रेशन लेवल रहेगा बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल में रहेगा। इसमें फीमेल है ना वो ज़्यादा एग्रेसिव रहती है कंपेयर टू मेल, तो वो भी आप ध्यान में रखना। अगर आप मेल्स रखोगे तो भी चलेगा, फीमेल्स और मेल्स रखोगे तो भी चलेगा, पर ड्यूरिंग जब भी एग्स देते हैं तभी ड्यूरिंग मेटिंग टाइम में थोड़ा एग्रेसिव हो जाते हैं, थोड़ा जो टैंक का जो आप बोल सकते हो ना एनवायरनमेंट है वो थोड़ा ख़राब कर देते हैं। बट silver arowana fish और Green terror fish आप रख सकते हो एक टैंक में, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। एक सिकलेट फिश देख रहे हो ना, एक बड़े साइज में ग्रो होने वाले फिश कम, कम से कम आठ से नौ इंचेस या फिर बारह इंचेस तक ग्रो होने वाले फिश आप देखोगे तो Green terror fish एक अच्छा टैंक मेट्स है silver arowana fish के लिए। तो दोस्तों ये जो मेरे कुछ दस टैंक मेट्स थे, मैंने आपको बताया जो आप silver arowana fish के साथ आराम से रख सकते हो किसी भी दिक्कत के बिना। हर एक फिश का इन्फॉर्मेशन इसमें मैंने आपको दिया है, जो कि आपको टैंक मेट्स चुनने के लिए silver arowana fish के लिए बहुत ही आसानी होगी। तो दोस्तों अभी इस वीडियो को यहाँ पे मैं एंड करने को जा रहा हूँ। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा। मिलते कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक के साथ, तब तक दोस्तों take care everyone and bye.